Hi guys, my name is Nitish and you welcome to my YouTube channel. आज के वीडियो में हम लोग XGBoost continue करेंगे। सो, अगर आपको याद होगा हमने अभी तक XGBoost में दो वीडियोस कवर किए हैं। In the first video we did introduction to XGBoost, जहाँ पर हमने XGBoost का एक ओवरव्यू लिया कि XGBoost में क्या-क्या डिफरेंट चीज़ें आती हैं और किस तरह के ऑप्टिमाइजेशंस यूज़ किए गए हैं। uh, फिर सेकेंड जो वीडियो था उसमें हमने डिस्कस किया कि XGBoost को आप रिग्रेशन प्रॉब्लम के ऊपर कैसे अप्लाई कर सकते हो। और आज का जो वीडियो है उसमें हम लोग कवर करेंगे कि XGBoost को आप Classification Problems के ऊपर कैसे अप्लाई कर सकते हो। तो वीडियो में मैं एक छोटा सा टॉय डेटा सेट लेकर के पूरा का पूरा जो कॉन्सेप्ट है उसको स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा and I will do all the calculations manually by hand so that आपको सारी चीज़ें एकदम होते हुए दिखाई दे। So the whole idea is कि आप Classification सिनेरियोज में XGBoost कैसे काम करता है ये समझ पाओ। So I hope you are excited for the video. Let's start the video.
तो वीडियो को स्टार्ट करने के पहले गाइज आपके साथ प्री रिक्विजिट शेयर कर रहा हूँ because आपको कुछ टॉपिक्स आने चाहिए आज का वीडियो समझने के लिए। सो प्री रिक्विजिट में जो सबसे पहली चीज़ आपको पता होनी चाहिए वो ये है कि XGBoost regression के ऊपर कैसे काम करता है। हमने जो लास्ट वीडियो, अ, शेयर किया था वहाँ पर हमने एग्जैक्टली यही टॉपिक कवर किया था कि XGBoost regression problems के ऊपर कैसे काम करता है। तो जो वर्कफ्लो है वो बहुत सिमिलर होगा Classification के लिए। तो अगर आपने रिग्रेशन नहीं पढ़ा है तो प्लीज़ एक बार आप वो पढ़ लो। सेकेंड, आपको एक और टॉपिक के बारे में नॉलेज होना चाहिए और वो है Gradient Boosting Classification के ऊपर कैसे काम करता है। ठीक है, क्योंकि आपको शायद पता चल चुका होगा अभी तक कि XGBoost essentially gradient boosting ही है। ठीक है, तो अगर आपको Gradient Boosting के बारे में पता है कि वो Classification प्रॉब्लम पे कैसे काम करता है तो यहाँ पर आपको मदद मिलेगी। And the third is a small topic, uh, जिसको हम बुलाते हैं लॉग ऑफ ऑड्स। ये शायद आपने Machine Learning में कभी ना कभी पढ़ा होगा, या तो बूस्टिंग में पढ़ा होगा या लॉजिस्टिक रिग्रेशन में पढ़ा होगा, बट ये टॉपिक के बारे में आपको आइडिया होना चाहिए because आज के वीडियो में हम इसको कई बार यूज करेंगे। अच्छी बात यह है कि इन तीनों टॉपिक्स के ऊपर मेरे वीडियोस हैं। अगर आप डिस्क्रिप्शन सेक्शन चेक, चेक करोगे इस, अ, वीडियो का तो आपको लिंक मिल जाएगा इन टॉपिक्स को पढ़ने का। ठीक है, तो ये हो गया prerequisite. Let me also go through some disclaimers video को स्टार्ट करने के पहले। द फर्स्ट डिस्क्लेमर इज कि XGBoost का पूरा नाम क्या है? Extreme Gradient Boosting. और <clears throat> इसके नाम में एक्सट्रीम इसलिए है because यहाँ पर बहुत तरह के ऑप्टिमाइजेशंस यूज किए गए हैं जो दो चीज़ों को इम्प्रूव करते हैं, पहला परफॉर्मेंस ऑफ द मॉडल और दूसरा स्पीड ऑफ द मॉडल, ठीक है। बट आज के वीडियो में we are not going to talk about these optimizations. आज का हमारा गोल है सिर्फ ये समझना कि फंडामेंटल लेवल पे XGBoost classification problems को कैसे सॉल्व करता है। तो हम बहुत डीप में जाके ऑप्टिमाइजेशंस नहीं पढ़ने वाले, ठीक है। आगे हम इन वीडियोस, आगे के वीडियोस में हम इन सारे टॉपिक्स को कवर करेंगे, ठीक है। तो this is the first disclaimer. Second disclaimer is थोड़ा कैलकुलेशन हैवी वीडियो होगा, विच मीन्स कि मैं कैलकुलेशंस हाथ से करके दिखाऊंगा, तो देयर इज अ चांस कि कुछ जगहों पे मिस्टेक्स आपको दिख जाएं। होता है ना छोटे मोटे मिस्टेक्स, वो आपको दिख सकते हैं। तो आपको ना उनके ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं करना है, आपको फोकस करना है अपना अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने में। आपका एंड गोल क्या है, आपको समझना है कि XGBoost classification problem को सॉल्व कैसे करता है। मैं आपको हाथ से कैलकुलेशन करके दिखाऊंगा, आपको वो करने की ज़रूरत नहीं है, आपको एल्गोरिदम को यूज़ करना है यूजिंग सम लाइब्रेरी। तो कैलकुलेशंस अगर आपको इधर उधर दिखते हैं तो कोई बात नहीं, लर्निंग पे फोकस करना। तो ये दो डिस्क्लेमर्स थे। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारा वीडियो। तो XGBoost For Classification समझने के लिए हम बहुत छोटे से टॉय प्रॉब्लम के ऊपर काम करेंगे। सो, ये एक छोटा सा डेटा सेट है with only 2 columns and 5 rows, जहाँ पर हमारे पास ये डेटा है कि अगर किसी स्टूडेंट का CGPA मुझे मालूम है तो मैं ये बता सकता हूँ कि उसका Placement होगा या नहीं होगा। 0 का मतलब Placement नहीं होगा, 1 का मतलब Placement होगा। यू कैन सी बहुत सिंपल सा डेटा है। हमारा टास्क ये है कि हमें एक XGBoost का Classification मॉडल बनाना है, जिसको जब हम एक नए स्टूडेंट का CGPA देंगे तो वो हमें ये प्रेडिक्ट करके बताएगा कि उसका Placement होगा या नहीं होगा। तो ये सिंपल सा टॉय प्रॉब्लम की हेल्प से हम लोग XGBoost classification पे कैसे काम करता है ये सीखने वाले हैं। मैं आपको सारे के सारे स्टेप्स बहुत सिंप्लीफाइड तरीके से समझाऊंगा। सो, मेरा प्लान ऑफ एक्शन ये है कि पहले मैं आपको एक बार ओवरव्यू दे दूंगा कि हम इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे, और फिर हम लोग स्टेप बाय स्टेप फैशन में सारे के सारे स्टेप्स अप्लाई करके सॉल्यूशन को अप्रोच करेंगे, ठीक है। सो या तो चलो गाइज एक बार हम लोग ओवरव्यू लेते हैं कि XGBoost इस Classification प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करेगा। तो मैंने शायद एक दो बार और बोला ही है कि XGBoost होता तो Gradient Boost ही है, विच मीन्स कि जो बेसिक वर्कफ्लो है किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने का वो बिल्कुल वही रहेगा जो Gradient Boosting में होता है। सो, आप क्या करोगे कि आपको यहाँ पर एक मॉडल बनाना है, एक प्रेडिक्टर बनाना है जिसका काम होगा कि एक नए बच्चे के सीजीपीए को देख के प्रिडिक्ट करना है कि उसका Placement होगा या नहीं होगा। तो आप यहाँ पर क्या करते हो, आप स्टेज वाइज एडिटिव मॉडलिंग करते हो। This is the concept that we follow in boosting. So आप क्या करते हो, आप मल्टीपल छोटे छोटे मॉडल्स बनाते हो। सबसे पहले आप अपना डेटा पहले मॉडल को देते हो, ये मॉडल कुछ गलतियां करता है, उन गलतियों को आप अगले मॉडल में प्रोपगेट करते हो, फिर अगला मॉडल उन गलतियों के हिसाब से प्रेडिक्शन करता है, फिर वो भी कुछ गलतियां करेगा, उसको आप आगे भेजते हो, और इस तरीके से आप एक कंबाइंड बड़ा मॉडल बनाते हो। तो यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पर हम एग्जैक्टली वही काम करेंगे जो हमने Gradient Boosting For Classification में किया। हम सबसे पहले एक बेस मॉडल से स्टार्ट करेंगे। रिग्रेशन के केस में जैसे मीन होता है, यहाँ पर हम लोग स्टार्ट करेंगे लॉग ऑफ ऑड्स से, ठीक है। फिर लॉग ऑफ ऑड्स के बेसिस पे जो भी गलतियां होंगी हम उन गलतियों को निकालेंगे और उन गलतियों के ऊपर हम लोग एक डिसीजन ट्री को ट्रेन करते हैं, ठीक है। ये हमारा स्टेज टू का मॉडल होता है, डिसीजन ट्री। इसको आप एक लर्निंग रेट से मल्टीप्लाई कर देते हो। फिर इन दोनों का जो कंबाइंड मॉडल है वो भी कुछ गलतियां करेगा, तो उन गलतियों के ऊपर हम एक और डिसीजन ट्री को ट्रेन करते हैं। यहाँ पर भी आप लर्निंग रेट से मल्टीप्लाई करते हो और ऐसा आप कितने भी स्टेप्स में करते जाते हो। द एंड गोल इज कि आपको अपनी गलतियों को जीरो पे लेके आना है या ऑलमोस्ट जीरो पे लेके आना है, ठीक है। तो this is the overview of how XGBoost will work in the case of classification. Gradient boosting से बस एक बड़ा डिफरेंस ये रहेगा कि यहाँ पर XGBoost में हम ये जो Decision Trees यूज करते हैं ना, ये थोड़े अलग Decision Trees होते हैं। Gradient Boosting में हम जो Decision Trees यूज करते हैं वो normal vanilla decision trees use करते हैं, जो एंट्रोपी या फिर जिनी इंडेक्स के ऊपर बना होता है। XGBoost में हम जो ट्रीज यूज करते हैं वो एक डिफरेंट डिसीजन ट्री होता है, जहां पर हम एक अलग मेट्रिक यूज करते हैं जिसको हम सिमिलैरिटी स्कोर बोलते हैं, ठीक है। ये मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था जब मैं XGBoost For Regression पढ़ा रहा था आपको। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं फिर से एक बार सजेस्ट करूंगा वो वीडियो आप देख लो। तो ओवरव्यू को अगर हम लोग समराइज करें तो हमें बेसिकली मल्टीपल मॉडल्स बनाने हैं। This is model one, this is model two, this is model three and so on.
ठीक है, each of these models they are decision trees, और फिर हम इनको स्टेज वाइज एडिटिव मॉडलिंग में अप्लाई करके यूज करते हैं। Gradient Boosting से जो मेन डिफरेंस है वो बस इतना है कि यहाँ पे जो डिसीजन ट्री है ये थोड़े अलग अप्रोच से बनते हैं, और वो अप्रोच मैं आपको थोड़ी देर में दिखाऊंगा। बट अगर ओवरव्यू की बात करें, सॉल्यूशन अप्रोच की बात करें, वो बिल्कुल सेम है जो आपने Gradient Boosting में पढ़ा है। तो let's solve this problem step by step using XGBoost. तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग सबसे पहले स्टेज वन में ऑपरेट करेंगे। स्टेज वन में क्या होता है कि आपको एक बेस एस्टिमेटर चाहिए होता है, बेसिकली आपको एक स्टार्टिंग पॉइंट चाहिए होता है। रिग्रेशन के केस में ये स्टार्टिंग पॉइंट मीन बन जाता है, आपके आउटपुट कॉलम का mean. But you can see यहाँ पर आपके पास जो आउटपुट कॉलम है वो बाइनरी है, तो यहाँ पर मीन काम नहीं करेगा। यहाँ पर हम जो क्वांटिटी यूज करते हैं वो होता है लॉग ऑफ ऑड्स। ठीक है, लॉग ऑफ ऑड्स का फॉर्मूला होता है log of P one minus P, जहां पर पी क्या है, P is the probability of positive class, हमारे केस में वन, वन होने का प्रोबेबिलिटी। तो यहाँ पर अगर आप कैलकुलेट करो तो you would see कि probability of one would be three by five और वन माइनस थ्री बाई फाइव हो जाएगा two by five. So basically it would be log of three by two and ये बेसिकली बेस ई है तो पॉइंट फोर जीरो फाइव आ जाएगा। This is the output. तो हम क्या बोलेंगे, हम स्टेज वन में बोलेंगे कि जो प्रिडिक्शन है हमारे बेस मॉडल का in log of odd space वो हर डेटा पॉइंट के लिए सेम है and it is point four zero five, point four zero five for every data point. इसका मतलब ये हुआ कि इट डज नॉट मैटर आपका सी जी पी ए क्या है। अगर आप मुझसे पूछोगे कि बताओ मेरा Placement होगा या नहीं, तो मेरा आउटपुट होगा पॉइंट फोर जीरो फाइव। अब सुन के ही अजीब लग रहा है कि Placement होगा या नहीं, इसका आउटपुट पॉइंट फोर जीरो फाइव का क्या मतलब हुआ। तो ये एक फ्लॉ है लॉग ऑफ ऑड्स यूज करने का कि आपको क्या करना पड़ता है जब भी आप प्रिडिक्शन करते हो या फिर रेजिडुअल कैलकुलेट करते हो, एरर कैलकुलेट करते हो, तो आपको लॉग ऑफ ऑड्स को ना प्रोबेबिलिटी में कन्वर्ट करना पड़ता है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें प्रिडिक्शन करने के लिए, ये जो हमारा स्टेज वन का मॉडल है इसका प्रिडिक्शन करने के लिए हमें इस क्वांटिटी को प्रोबेबिलिटी में कन्वर्ट करना पड़ेगा। और प्रोबेबिलिटी में कन्वर्ट करने के लिए हमारे पास एक फॉर्मूला है, वो हम लोग यूज करेंगे। और वो फॉर्मूला होता है आ, ये probability is equal to e to the power log of odds divided by one plus e to the power log of odds. ठीक है, अब अगर आप ये वैल्यूज यहाँ पे डालोगे, e to the power point four zero five, one plus e to the power point four zero five, तो ये जो प्रोबेबिलिटी निकल के आती है वो पॉइंट सिक्स जीरो आती है। ठीक है, तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम यहाँ पर प्रिडिक्शन निकालें प्रोबेबिलिटी के टर्म्स में, तो एक्चुअली प्रिडिक्शन प्रोबेबिलिटी इज पॉइंट सिक्स। इसका ये मतलब हुआ कि अगर मुझसे पूछा जाएगा कि कल को कोई नया स्टूडेंट आ रहा है और हमसे पूछा जा रहा है कि मान लो इसका सी जी पी ए सेवन पॉइंट फाइव है, तो हम बोलेंगे उसका Placement होने का प्रोबेबिलिटी इज पॉइंट सिक्स। आप थ्रेशोल्ड डिसाइड कर सकते हो पॉइंट फाइव का, तो पॉइंट सिक्स का मतलब वन, मतलब Placement हो जाएगा। आ, कल को कोई और स्टूडेंट आता है फोर पॉइंट नाइन, तो उसका भी प्रोबेबिलिटी हम पॉइंट सिक्स बोलेंगे, मतलब Placement हो जाएगा। सो बेसिकली राइट नाउ कुछ भी सी जी पी ए हो, हमारा output will always be one because this is our prediction probability. Obviously ये सही नहीं है, uh, ऐसा नहीं होता है कि कुछ भी सी जी पी ए हो और आपका Placement हो जाएगा। तो हमें क्या करना पड़ेगा, अभी तक हमने ये जो स्टेज वन का मॉडल बनाया है इसका हम लोग एरर्स कैलकुलेट करेंगे, ठीक है, जिसको हम सूडो रेजिडुअल बोलते हैं। तो सूडो रेजिडुअल कैलकुलेट करना बहुत सिंपल है। आप बेसिकली इस कॉलम और इस कॉलम को सब्ट्रैक्ट कर दोगे and this will be your residual one, ठीक है। सो फर्स्ट केस में it would be minus point six, point four, minus point six, point four and point four. तो ये हमारा हर डेटा पॉइंट के हिसाब से एरर है, ठीक है। तो इसके साथ हमारा स्टेज वन जो है वो कंप्लीट हो गया, हमने अपना स्टेज वन मॉडल बना लिया। अब हम क्या करेंगे, हम इसमें एक स्टेज टू मॉडल ऐड करेंगे which will be a decision tree, ठीक है, और फिर हम इन दोनों को कंबाइन करके प्रिडिक्शन करेंगे। तो अब हमारा जो पूरा फोकस है वो होगा कि ये Decision Tree बनता कैसे है। अब अगर आपने पुराने वीडियोस देखे होंगे तो आपको शायद पता चल चुका होगा कि हम लोग हमारे इनपुट कॉलम को लेंगे और इस रेजिडुअल कॉलम को लेंगे, बेसिकली इस मॉडल का जो एरर है उसको लेंगे, और इन दोनों के ऊपर हम लोग एक XGBoost Decision Tree बनाने की कोशिश करेंगे। और इस Decision Tree का जो गोल है वो ये है कि वो इन गलतियों को प्रिडिक्ट करने की कोशिश करेगा और मॉडल वन के आउटपुट के साथ उसको ऐड करने की कोशिश करेगा। तो बेसिकली हम एरर को रिड्यूस करते रहेंगे, ठीक है। तो अब गोइंग फॉरवर्ड हमारा जो डिस्कशन होगा वो सिर्फ इसके अराउंड होगा कि ये डिसीजन ट्री, ये डिसीजन ट्री कैसे बनेगा। तो वो डिसीजन ट्री बनाने के लिए आप सबसे पहले क्या करोगे कि आप अपना जो डेटा सेट है, अ, उसका जो इनपुट कॉलम है, in our case it is C G P A, उसके बेसिस पे डेटा को सॉर्ट कर लोगे। सबसे छोटा सी जी पी ए सबसे ऊपर आ जाएगा, सबसे बड़ा सी जी पी ए सबसे नीचे चला जाएगा। अ, हमारे केस में ये डेटा ऑलरेडी सॉर्टेड था, सो हमें कुछ करना नहीं पड़ा और कॉरस्पॉन्डिंग रेजिडुअल्स हमने सामने लिख दिए। अब आप सबसे पहले क्या करते हो कि आप एक लीफ नोड फॉर्म करते हो। You form a leaf node. So basically इस लीफ नोड में आप अपने सारे रेजिडुअल्स को ऐड कर देते हो लाइक this. और एक बार आप जैसे ही ये लीफ नोड बनाते हो तो अब आपका काम क्या होता है कि आपको इस लीफ नोड के लिए एक क्वांटिटी कैलकुलेट करनी होती है जिसका नाम होता है सिमिलैरिटी स्कोर। ये सेम क्वांटिटी हमने रिग्रेशन वाले वीडियो में भी कैलकुलेट किया था। There is only one difference कि जो सिमिलैरिटी स्कोर कैलकुलेट करने का फॉर्मूला Classification में है वो रिग्रेशन से थोड़ा अलग है। और सिमिलैरिटी स्कोर कैलकुलेट करने का फॉर्मूला होता है, सिग्मा ऑफ रेजिडुअल आई का square divided by sigma of previous probability of I one minus previous probability I plus lambda. ठीक है, तो एक बार मैं आपको ये फॉर्मूला एक्सप्लेन कर देता हूँ। अ, ये बहुत सिमिलर है वैसे तो, अ, जो आपने रिग्रेशन में पढ़ा था वहां पर न्यूमरेटर सेम था। अ, ये लैम्डा आपका रेगुलराइजेशन पैरामीटर है, इसको हमने जीरो मान लिया था because अभी हम रेगुलराइजेशन ओवरफिटिंग का डिस्कशन नहीं कर रहे हैं। बस ये जो क्वांटिटी है ना ये डिफरेंट है, ये क्वांटिटी डिफरेंट है डिनोमिनेटर में। बट गेस what, ये क्वांटिटी भी आपने देख रखा है जब आपने Gradient Boosting में Classification पढ़ा था, वहां पर एग्जैक्टली ये सेम क्वांटिटी था। ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इस पर्टिकुलर लीफ नोड के लिए सिमिलैरिटी स्कोर कैलकुलेट करेंगे यूजिंग दिस फॉर्मूला। तो यहाँ पर आई रिप्रेजेंट कर रहा है ऑब्जर्वेशन को, ठीक है। सो यहाँ पर इन टोटल हमारे पास फाइव ऑब्जर्वेशंस हैं, तो I one होगा, टू होगा, थ्री होगा, फोर होगा और फाइव होगा। ठीक है, तो for each of the observations we have to basically first add their residuals एंड जो भी रिजल्ट आएगा उसको हमें स्क्वायर करना है, डिवाइडेड बाय हमें हर ऑब्जर्वेशन का जो प्रीवियस प्रोबेबिलिटी है। सो प्रीवियस प्रोबेबिलिटी एक्चुअली यहाँ पर है, ये है प्रीवियस प्रोबेबिलिटी। सो अभी सभी का प्रीवियस प्रोबेबिलिटी सेम है, दैट इज 0.6। तो बेसिकली हमें, अ, जितने भी हमारे ऑब्जर्वेशंस हैं, बेसिकली 5 ऑब्जर्वेशंस हैं, हमें उनके लिए ये क्वांटिटी कैलकुलेट करनी है। 0.6 that is previous probability, 1 minus 0.6 that is 1 minus previous probability. और 5 से इसलिए मल्टीप्लाई किया बिकॉज हमारे पास 5 ऑब्जर्वेशंस हैं, प्लस लैम्डा का वैल्यू 0 है, ठीक है। तो अगर आप इसको कैलकुलेट करोगे तो आपको यहाँ पर ऊपर ही दिख जाएगा कि न्यूमरेटर 0 हो जा रहा है, जिसकी वजह से जो सिमिलैरिटी स्कोर है इस लीफ नोड का, that similarity score is actually 0। तो सबसे पहले आपको क्या करना था, आपको ये लीफ नोड में सारे रेजिडुअल्स को डालना था और सिमिलैरिटी स्कोर कैलकुलेट करना था। हमारे केस में जो सिमिलैरिटी स्कोर आया रूट नोड पे वो 0 आया। अब हम क्या करेंगे, हम इन रेजिडुअल्स को स्प्लिट करेंगे on the basis of a splitting criteria. Splitting criteria CGPA के बेसिस पे आएगा और हम उस स्प्लिटिंग क्राइटेरिया के बेसिस पे स्प्लिट करेंगे इन रेजिडुअल्स को, और हमारा गोल क्या होगा, सिमिलैरिटी स्कोर को मैक्सिमाइज करना, ये हमारा गोल है, ठीक है। तो let's move forward and let's find out कि क्या potential splitting candidates, I am sorry, क्या पोटेंशियल स्प्लिटिंग क्राइटेरियाज हो सकते हैं। तो गाइस स्प्लिटिंग क्राइटेरिया निकालना तो बहुत आसान है। स्प्लिटिंग क्राइटेरिया क्या होता है कि आपके सारे के सारे जो कंसेक्यूटिव डेटा पॉइंट्स होते हैं उनका एवरेज होता है। जैसे कि इन दोनों के बीच का एवरेज होगा 5.97, तो ये बन जाएगा एक स्प्लिटिंग क्राइटेरिया। इन दोनों के बीच का एवरेज होगा 6.67, ये हो जाएगा दूसरा स्प्लिटिंग क्राइटेरिया। उसके बाद तीसरा होगा 7.62 एंड लास्ट होगा 8.87। अब हमें क्या करना है, हमें इन चारों स्प्लिटिंग क्राइटेरियाज के बेसिस पे इन रेजिडुअल्स को स्प्लिट करना है और गेन इन सिमिलैरिटी स्कोर निकालना है। जिस स्प्लिटिंग क्राइटेरिया के ऊपर सबसे ज्यादा गेन होगा वही हमारा रूट नोड बन जाएगा हमारे डिसीजन ट्री का। तो अब हम लोग अपना सबसे पहला जो स्प्लिटिंग क्राइटेरिया है उसको पकड़ेंगे, दैट इज 5.97, और इसके बेसिस पे हम इन सारे रेजिडुअल्स को स्प्लिट मारेंगे। So basically what we are doing is कि हम लोग रूट नोड पे ये सिंपल क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि अगर CGPA is less than 5.97। तो ऑटोमेटिकली क्या होगा कि दो चाइल्ड नोड्स बन जाएंगे, दो लीफ नोड्स बन जाएंगे। लेफ्ट साइड वाले में सिर्फ 0.6 आएगा, ये वाला, क्योंकि यही क्राइटेरिया फुलफिल कर रहा है, और बाकी के जो चारों हैं ना वो यहाँ पे आ जाएंगे। अब हमें क्या करना है, हमें सिमिलैरिटी स्कोर निकालना है फॉर लेफ्ट नोड और हमें सिमिलैरिटी स्कोर निकालना है फॉर राइट नोड, और फॉर्मूला यहाँ पर हमने डिस्कस कर रखा है, यही फॉर्मूला हमें यूज करना है। तो पहले let's focus on left side वाला। तो सिंस एक ही रेजिडुअल है यहाँ पे, तो इसका स्क्वायर कर देंगे, डिवाइडेड बाय, अ, आपका जो प्रीवियस प्रोबेबिलिटी है, प्रीवियस प्रोबेबिलिटी सभी के लिए 0.6 है, तो 0.6 मल्टीप्लाइड बाय 1 माइनस 0.6, लैम्डा 0 है। तो ये जो क्वांटिटी निकल के आएगी ये होगी 0.36 divided by 0.6 into 0.4, that would be 0.24, and this would be, um, 1.5। तो ये आपका सिमिलैरिटी स्कोर है। And you can see similarity score ज़्यादा होता है जनरली जब आपके पास सिमिलर टाइप के नंबर्स होते हैं। तो यहाँ पर सिर्फ एक ही नंबर है तो फिर सिमिलैरिटी स्कोर हाई है। यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर आ जाएगा आपका सबसे पहले तो 0.4 माइनस 0.6 प्लस 0.4 प्लस 0.4 का square divided by 4 times 0.6 multiplied by 0.4, because चार आपके ऑब्जर्वेशंस हैं। ऊपर फिर से आ जाएगा 0.6 का स्क्वायर, तो इट वुड बी 0.36, और नीचे आ जाएगा 4 multiplied by 0.24। So basically it would be 1.5 divided by 4, and this would come out to be रफली 0.37। अब हमें क्या करना है, हमें ओवरऑल गेन निकालना है। तो गेन निकालने का फॉर्मूला होता है, गेन होता है S S L plus S S R minus S S root. So S S L क्या है 1.5, एस एस आर क्या है 0.37, और रूट पे क्या आया था हमारा, रूट पे था 0, तो हम यहाँ पे 0 को डाल देंगे।
और हमारा जो गेन है वो आ जाएगा 1.87। इसका मतलब ये हुआ कि जब आपने अपने रेजिडुअल्स को इस स्प्लिटिंग क्राइटेरिया के बेसिस पे स्प्लिट किया तो जो गेन आपको मिल रहा है वो मिल रहा है 1.87 का। अब बिल्कुल सेम फैशन में हमें 6.67 के लिए गेन निकालना है, 7.62 के लिए निकालना है, 8.87 के लिए निकालना है। जिस स्प्लिटिंग क्राइटेरिया पे गेन सबसे ज्यादा होगा वही हमारा फाइनल आउटपुट में आ जाएगा। So let's move on to the next splitting criteria, that is 6.67। तो जब आप इस स्प्लिटिंग क्राइटेरिया पे स्प्लिट मारोगे तो यू कैन सी ये दोनों रेजिडुअल्स लेफ्ट नोड में चले जाएंगे। So you will get 0.6, 0.4 and बाकी के तीनों सेकंड वाले में चले जाएंगे राइट साइड में। So this would be 0.6, 0.4, 0.4। ठीक है, अब हमें क्या करना है, इंडिविजुअली हमें लेफ्ट लीफ और राइट लीफ का, अ, सिमिलैरिटी स्कोर कैलकुलेट करना है। So will start with S S L. So इन दोनों को जब आप ऐड करोगे तो it would give you 0.2 का स्क्वायर और, uh, divided by 2 times because there are 2 leaves multiplied by, um, 0.6 multiplied by 0.4, lambda 0 है। So this would be 0.04 divided by 2 multiplied by 0.24, 0.04 divided by 0.48. So this number will be, uh, 0.08. ठीक है, सो ये हो गया हमारा SSL। Uh, in fact इसको थोड़ा कॉम्पैक्ट तरीके से लिख लेते हैं because we have space. 0.08. यहाँ पर अगर आप आओगे तो इन तीनों क्वांटिटीज का जब आप सम निकालोगे तो इट वुड बी 0.2 का स्क्वायर, पॉजिटिव 0.2 का स्क्वायर, 3 टाइम्स 0.24। ये सारे कैलकुलेशंस आप खुद भी कर सकते हो। 0.04, uh, 3 times 0.24 equals this would be, uh, 0.05। ठीक है, सो बेसिकली अगर आप गेन कैलकुलेट करना चाहो for this splitting criteria, it would be left वाला प्लस राइट वाला माइनस रूट का 0। So this would be 1.13। This is the gain.
And you can see 5.97 पे जो गेन था उससे कम है जब आप 6.67 को लेकर के स्प्लिट मार रहे हो, तो ऑब्वियसली आप इसको नहीं चूज करोगे फिलहाल अभी तक में, दिस वन इज बेटर। अब ऐसे ही आपको अगला दो भी करके देखना पड़ेगा। तो गाइस सिमिलरली मैंने नेक्स्ट जो हमारा स्प्लिटिंग क्राइटेरिया है 7.62 उसके ऊपर स्प्लिटिंग किया। यू कैन सी इस बार स्प्लिटिंग करने पे माइनस पॉइंट सिक्स, पॉइंट फोर और माइनस पॉइंट सिक्स एक तरफ आ गए और पॉइंट फोर और पॉइंट फाइव, पॉइंट फोर दूसरी तरफ आ गए। ये हमने कैलकुलेट किया आ, आपका similarity score for left leaf node, और ये हमने कैलकुलेट किया similarity score for right leaf node, and this is the gain जो कि अभी तक का सबसे ज़्यादा है। So 1.87, 0.13, clearly this is the maximum अभी तक। और फिर लास्ट वाला है 8.87। uh, मैंने बस आपको स्प्लिटिंग करके दिखा दिया, कैलकुलेशन नहीं किया बिकॉज मुझे ऑलरेडी पता है कि 2.22 से ज़्यादा नहीं हो सकता, बिकॉज आप देख सकते हो यहाँ पर इसलिए इतना ज़्यादा आया बिकॉज सिमिलर टाइप के नंबर्स एक तरफ चले गए। यहाँ पर यू कैन सी एक दूसरे को वो कैंसिल कर देंगे, तो आप करके देख सकते हो calculation, but it would not cross 2.22। So हमें ये समझ में आया कि हमारा जो डिसीजन ट्री होगा वो बेसिकली ये होगा, this will be our decision tree. अब ऑब्वियसली आप इसको और ब्रेक डाउन कर सकते हो। In fact let me just cut it. तो या <clears throat> आप यहाँ पर और स्प्लिटिंग कर सकते हो, आप यहाँ पे भी और स्प्लिटिंग कर सकते हो, सेम रहेगा जैसा हमने अभी तक किया। आप यहाँ पर जो तीन ऑब्जर्वेशंस हैं उनके स्प्लिटिंग क्राइटेरियाज के बेसिस पे ट्राई आउट करोगे, अलग-अलग करोगे। पहले पॉइंट नेगेटिव पॉइंट सिक्स अलग हो जाएगा, ये दोनों अलग हो जाएंगे, फिर ये दोनों अलग होंगे, ये अकेला रह जाएगा। तो you will try out all the combinations and you will find out कि कौन सा split will be the best. But हम since shallow decision trees use करते हैं, हम और स्प्लिटिंग नहीं कर रहे, आप कर सकते हो, हम नहीं कर रहे। तो this is going to be our first decision tree और स्टेज 2 का model. This is going to be our stage 2 का मॉडल। तो गाइज हमारा डिसीजन ट्री तो फाइनलाइज हो गया। अब बस एक चीज़ बची है कि हमारे ये जो दो लीफ नोड्स हैं, हमें इन दोनों का आउटपुट वैल्यू कैलकुलेट करना है।
और आउटपुट वैल्यू कैलकुलेट करने का एक बहुत स्पेसिफिक फॉर्मूला होता है। So output value for a particular leaf for classification problems is calculated using this formula, sigma of residual I divided by sigma of previous probability I 1 minus previous probability I plus lambda, जो हमने जीरो सेट कर रखा है। सो बेसिकली ऊपर वाला ही फॉर्मूला है सिमिलैरिटी स्कोर निकालने वाला, वहां पे यहाँ पे स्क्वायर था, इस फॉर्मूले में स्क्वायर नहीं है। अब I know इस पॉइंट पे आपके दिमाग में क्वेश्चंस आ रहे होंगे कि ये फॉर्मूलाज कहाँ से आ रहे हैं, तो डोंट वरी, हम लोग अगले वीडियो में मैथमेटिकल फॉर्मुलेशन में ये सारे फॉर्मूलाज डिराइव करेंगे, बट इस पॉइंट पे आपको जस्ट याद रखना पड़ेगा कि दिस इज द फॉर्मूला, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, इन दोनों लीव्स के लिए आउटपुट कैलकुलेट करना है। So let's focus on this one. So यहाँ पर आपका न्यूमरेटर हो जाएगा point six plus point four minus point six divided by, ये हम कर चुके हैं multiple times, three times point six multiplied by point four, ठीक है। ऊपर आपका आ जाएगा माइनस पॉइंट एट और नीचे आ जाएगा three times point two four, और ये नंबर आपका निकल के आता है माइनस वन पॉइंट वन वन, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ minus one point one one, this is the output. और सिमिलरली uh, अगर आप यहाँ पे कैलकुलेशन करो तो यहाँ पर आएगा point four plus point four divided by two times point two four, और ये आपका निकल के आता है वन पॉइंट सिक्स सिक्स। इसको भी मैं यहाँ पे लिख देता हूँ one point six six. This is the output of these two leaves. अब हमें क्या करना है, हमें स्टेज टू के एंड में प्रिडिक्शन कैलकुलेट करना है। This is our, this is going to be our next step. So guys, अब हम लोग स्टेज टू पे प्रिडिक्शन करेंगे। So you can see stage two पे जो हमारा कंबाइंड मॉडल है वो एक्चुअली एम वन और एम टू से मिलके बना है। एम वन है हमारा लॉग ऑफ ऑड्स वैल्यू जो कि पॉइंट फोर जीरो फाइव है, और एम टू है हमारा Decision Trees जो हमने अभी जस्ट बनाया है। यू कैन सी बहुत सिंपल Decision Trees है। अगर सी जी पी ए का वैल्यू सेवन पॉइंट सिक्स टू से कम है तो माइनस वन पॉइंट वन वन हमारा आउटपुट होगा, और अगर सी जी पी ए का वैल्यू सेवन पॉइंट सिक्स टू से ज़्यादा है तो वन पॉइंट सिक्स सिक्स हमारा वैल्यू होगा। तो बेसिकली हम इस एक्सप्रेशन को सॉल्व करेंगे टू गेट आवर प्रिडिक्शन, ठीक है। तो ये हमारा पहला पॉइंट है। सो पहले पॉइंट का C G P A is five point seven zero, तो गोइंग बाय दिस लॉजिक हमें कैलकुलेट करना होगा point four zero five plus point three हमारा लर्निंग रेट जिसको हम ईटा बुलाते हैं, मल्टीप्लाइड बाय जो भी इस Decision Trees से आउटपुट है। तो सिंस CGPA 5.70 है which is less than 7.62, यहाँ पे आ जाएगा माइनस वन पॉइंट वन वन, और ये जो प्रिडिक्शन है ये होगा आपका पॉइंट ज़ीरो सेवन टू। अब अगर आप बात करो इस वाले की, तो यहाँ पे भी एग्जैक्टली सेम चीज़ आएगी, मल्टीप्लाइड बाय सिंस 7.62 से कम है तो यहाँ पे भी आ जाएगा माइनस वन पॉइंट वन वन, तो यहाँ पे भी आ जाएगा point zero seven two. Seven point one zero भी 7.62 से कम है तो एग्जैक्ट सेम चीज़ आएगी। 8.15 7.62 से बड़ा है तो फिर यहाँ पे एक्सप्रेशन चेंज होगा और यहाँ पर आ जाएगा point three multiplied by one point six six, तो यहाँ पर जो आउटपुट होगा वो होगा point nine zero three. Similarly 9.60 भी ज़्यादा है तो यहाँ पे भी जो आउटपुट होगा पॉइंट नाइन ज़ीरो थ्री। ठीक है, तो ये हमारा प्रिडिक्शन हुआ स्टेज 2 का। बट आपको ये बात याद रखनी है कि ये जो प्रिडिक्शन है ये लॉग ऑफ ऑड्स के स्पेस में है, हमें तो प्रोबेबिलिटीज में चाहिए क्योंकि हमें रेजिडुअल कैलकुलेट करना होता है। तो बहुत सिंपल है, हम फिर से फॉर्मूला लगाएंगे, e to the power log of odds divided by 1 plus e to the power log of odds. ये फॉर्मूला लगाने पे आपका ये जो लॉग ऑफ ऑड्स वैल्यू है ये आ जाएगा पॉइंट फाइव वन एट, यहाँ पे भी आ जाएगा point five one eight, point five one eight, यहाँ पर आ जाएगा point seven one two, point seven one two. अब बस हमें क्या करना है, ये जो कॉलम है और ये जो कॉलम है इनके बीच का डिफरेंस निकालना है, बिकॉज हमें रेजिडुअल कैलकुलेट करना है। एंड गाइज मैंने सारी रेजिडुअल वैल्यूज कैलकुलेट कर ली। You can see these are the 5 residual values and now you can actually see कि हमारा जो कंबाइंड मॉडल है it is working well. You can compare it with residual 1, stage 1 के जो एरर्स थे वर्सेस स्टेज 2 के जो एरर्स हैं। यू कैन सी, uh, पहले पॉइंट के रिस्पेक्ट में जो स्टेज 1 एरर था वो था माइनस पॉइंट सिक्स, वो ज़ीरो की तरफ चला गया है, माइनस पॉइंट फाइव वन हो गया। uh, यहाँ पर थोड़ा सा हमारा बढ़ा है, यहाँ पर ज़ीरो की तरफ गया है और इन दोनों में भी ज़ीरो की तरफ गया है। तो you can see this model is working fine. तो अब आपको क्या करना है, नेक्स्ट, नेक्स्ट हम लोग फिर से CGPA को उठाएंगे और रेजिडुअल 2 को उठाएंगे और इन दोनों को यूज करके we will build our model 3 which will again be a decision tree. ठीक है, तो स्टेज 3 में क्या होगा कि आपके पास तीन मॉडल्स होंगे। आपके पास M1 होगा which is your log of odds plus 0.3 times M2 होगा which is this decision tree, और फिर 0.3 टाइम्स M3 होगा which will be this decision tree. और फिर आप इन तीनों का कंबाइंड जो मॉडल है उसका प्रेडिक्शन निकालोगे, उसको फिर से आप प्रोबेबिलिटी में कन्वर्ट करोगे, उससे फिर आप रेजिडुअल 3 निकालोगे और फिर आप ये रिपीट करते जाओगे, फिर से CGPA को पकड़ोगे, रेजिडुअल 3 को पकड़ोगे और फिर से मॉडल 4 बनाओगे which will be a decision tree. और ऐसा आपको कब तक करते जाना है? जब तक ये रेजिडुअल्स 0 के बहुत पास ना चले जाएं। And that is how XGBoost works. तो ऑनेस्टली आपने कुछ नया नहीं सीखा यहाँ पर, आपने जो आपने Gradient Boosting में सीखा था, you are basically using the same flow, same flow you are using. The only difference is how you are building these trees, the concept of similarity score and how you are calculating these output values. That is the only difference जो आपने इस वीडियो में देखा। अब I know आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सिमिलैरिटी स्कोर का फॉर्मूला ऐसा क्यों है या आउटपुट निकालने का फॉर्मूला ऐसा क्यों है। तो just be patient, in our next video we are going to cover the mathematical formulation behind XGBoost, और वहां पे आपको ये सब क्लियर हो जाएगा कि ये जो सारे फॉर्मूलेज हमने पढ़े, ये जो हमने सारे फॉर्मूलेज पढ़े, इनका ओरिजिन स्टोरी क्या है। ठीक है, बट आज के वीडियो में आपने इतना सीख लिया कि XGBoost classification problems के ऊपर कैसे काम करता है। So I hope this video is clear. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ do subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।